Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास एट के साइंस को पढ़ रहे हैं, जिसमें आज के क्लास में थर्ड चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं, फ़सल उत्पादन एवं प्रबंधन। यानी इस चैप्टर में जनरली हम लोग कृषि के बारे में पढ़ेंगे, एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ेंगे। तो आपको बताएँ कृषि के संदर्भ में कुछ बातें। तो देखिए, हमारा देश जो है भारत, यह एक कृषि प्रधान देश है, सबसे पहली चीज। और यहां देखा जाए तो भारत की लगभग आधी जनसंख्या, भारत की लगभग आधी जनसंख्या जो है ये कृषि कार्य में ही लगी हुई है। यानी भारत की लगभग आधी जनसंख्या को कृषि क्षेत्र से रोजगार मिलता है। अब यहां और आगे समझे तो हमें पता है कि किसी भी मनुष्य की तीन न्यूनतम आवश्यकता होती है, जिसमें रोटी, कपड़ा और मकान। किसी भी व्यक्ति की ये तीन न्यूनतम आवश्यकता, ये तीन चीज किसी भी तरह किसी भी व्यक्ति के लिए आवश्यक होता है। अब यहां आप समझ सकते हैं कि रोटी यानी यहां कहा जा, कहने का मतलब है भोजन। तो आप समझिए भोजन की उपलब्धता कृषि से ही होता है ना, यानी कृषि कार्य से ही हमें भोजन मिलता है। तो इस तीन न्यूनतम आवश्यकता से ये जो रोटी यानी भोजन की आवश्यकता है हमें कृषि से पूरा प्राप्त हम कर सकते हैं, कृषि से ही प्राप्त करते हैं। वहीं वस्त्र की यानी कपड़ा की बात करें तो हम सूती वस्त्र उद्योग या ऊनी जो भी वस्त्र उद्योग, वस्त्र का हम यूज करते हैं, जैसे सूती वस्त्र उद्योग की आप बात कर लो तो कपास की सहायता से इन कपड़ों को बनाया जाता है। और कपास भी कहां से प्राप्त होता है? कृषि कार्य से, यानी खेती बाड़ी करके ही कपास का भी उत्पादन किया जाता है। तो हम कह सकते हैं कि कपड़ा की भी प्राप्ति कृषि से संबंधित क्रियाओं के फलस्वरूप हो रहा है। वहीं देखा जाए तो कृषि से संबंधित कार्य भी है वानिकी, यानी वनों वगैरह में जो कार्य किया जाता है वो भी कृषि से ही संबंधित है। वनों से लकड़ियां प्राप्त किया जाता है। ठीक वहीं अगर समझे हम जैसे ईंट उद्योग की बात करें, चिमनी वगैरह छोटा छोटा जो कारखाना है, ये सब कृषि से संबंधित ही क्रियाकलाप माने जाते हैं। तो इसके सहायता से वनों से लकड़ियां प्राप्त करना या मिट्टी वगैरह का घर बनाना, तो इस तरह से अगर हम आ, कोई काम कर रहे हैं मकान बनाने के लिए, तो यह भी कृषि कार्य से ही संपन्न हो रहा है। तो आपको बताएं कि हमारी जो न्यूनतम आवश्यकताएं हैं, रोटी, कपड़ा और मकान, इस तीनों की प्राप्ति कृषि और कृषि से संबंधित क्रियाकलापों के द्वारा ही हमें हो पाती है। तो इस प्रकार देखा जाए तो कृषि का काफी इंपॉर्टेंस हमारे लाइफ में। अब देखिए, अगर हम बात करें बिहार का, चूंकि हम लोग बिहार में रहते हैं, तो बिहार की अगर बात किया जाए तो आपको बता दें बिहार जो है यह भारत के कुछ अन्य राज्यों के जैसे बिहार भी एक कृषि प्रधान राज्य है और बिहार में लगभग दो तिहाई जनसंख्या कृषि कार्य में लगी हुई है। यानी पूरे देश का जो एवरेज जनसंख्या कृषि में लगी है, उससे कहीं ज़्यादा एवरेज जनसंख्या बिहार की जो है कृषि कार्य में लगी हुई है। अब आइए एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस करेंगे और वो है भारतीय कृषि की प्रमुख विशेषताएँ कौन-कौन सी है, भारतीय कृषि की कौन-कौन सी मेन फीचर्स है उसको देखेंगे। तो देखिए, भारतीय कृषि की बहुत सारी विशेषताएँ हैं जिसमें से प्रमुख की चर्चा हम लोग यहां करेंगे। तो सबसे पहली चीज कि भारतीय कृषि जो है ये आर्थिक जीवन का, भारत के आर्थिक जीवन का प्राण माना जाता है। और इस मतलब ऐसा इसलिए माना जाता है because Bharat की लगभग एक बट्टा दो यानी भारत की लगभग आधी जनसंख्या को कृषि क्षेत्र से ही रोजगार उपलब्ध है, यानी कृषि क्षेत्र से ही जुड़कर और अपने जीवन को, अपने आर्थिक, अपने आजीविका को चला पाते हैं। और आगे चले तो देखना है कि भारत एक जनसंख्या प्रधान देश है और भारत के इस विशाल जनसंख्या को, भारत की इस बहुत बड़ी जनसंख्या को भोजन जो है ये कृषि से ही मिल पाता है। यानी कृषि जो है भारत के विशाल जनसंख्या को भोजन उपलब्ध कराता है। अब ध्यान दीजिए, कुछ और चीज की चर्चा करेंगे हम। भारत में किसी भी देश में दो प्रकार का उद्योग होता है, एक होता है खनिज आधारित उद्योग और एक होता है कृषि आधारित उद्योग। तो अगर हम बात करेंगे कृषि जनित उद्योगों का, तो आपको बताएँ कृषि जनित उद्योगों को कच्चे माल की आपूर्ति भी कृषि द्वारा ही होता है। जैसे अगर हम बात करेंगे सूती वस्त्र उद्योग का, जहां सूती कपड़े बनाया जाता है, तो सूती वस्त्र उद्योग का कच्चा माल क्या है? कपास है। और ये कपास कहां से मिलेगा? कृषि से मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें चीनी उद्योग का, तो चीनी उद्योग का कच्चा माल क्या है? चीनी उद्योग का कच्चा माल है गन्ना। और ये गन्ना कहां से मिलेगा? तो गन्ना भी मिलेगा कृषि से। यानी कृषि जनित तो जो इंडस्ट्रीज है, कल कारखाने है, उसको कच्चे माल यानी रॉ मटेरियल की प्राप्ति भी कहां से होता है? कृषि, कृषि से यानी खेती बाड़ी से ही हो पाता है। अब आइए कुछ और कार, कुछ और विशेषता को देखते हैं। तो देखिए, भारत में अलग-अलग क्षेत्रों की जलवायु अलग-अलग है। यानी भारत में अलग-अलग प्रकार की जलवायु, मतलब देखिए जैसे बिहार की जलवायु देखिए आप, तमिलनाडु की जलवायु देखिए या जम्मू कश्मीर की जलवायु देखिए, अलग-अलग जलवायु मिलेगी भारत में। साथ ही साथ भारत में मिट्टी का जो विस्तार है वो भी अलग-अलग है। जैसे गंगा सिंधु का जो मैदानी क्षेत्र है ये जलोढ़ मिट्टी का है। वहीं हम चले जाएँगे आ, मतलब साउथ के तरफ तो उधर मिट्टी का मतलब दूसरा ही क्वालिटी है। तो मिट्टी और जलवायु ये दोनों का वितरण, मिट्टी और जलवायु अलग अलग प्रकार के होने के कारण भारत में जो उत्पादन किया जाता है फसलों का, इसमें भी काफी विविधता देखने को मिलता है। यानी अलग अलग प्रकार के जलवायु होने से, अलग अलग प्रकार के मिट्टी होने से भारत में अलग अलग प्रकार की बहुत सारे प्रकार के फसलों का उत्पादन किया जाता है। अब देखें कुछ और पॉइंट्स, तो देखिए बहुत सारे ऐसे फसल है, जैसे हम बात करेंगे चाय का, चावल हुआ या मक्का हुआ या गेहूं वगैरह में भी, तो देखिए या कपास के उत्पादन का हम बात करेंगे या गन्ना के उत्पादन का बात करेंगे, बहुत सारे ऐसे फसल है जिसके उत्पादन में भारत का पूरे विश्व में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। यानी ऐसे फसलों के उत्पादन में भारत पूरे विश्व में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तो यह भी भारतीय कृषि का एक प्रमुख विशेषता है। अब आगे चलें तो आपको बता दें कि भारत का जो राष्ट्रीय आय है, यानी भारत का जो नेशनल इनकम है, जनरली इसको हम जीडीपी हम लोग कहेंगे, तो भारत के जीडीपी में कृषि का भी एक महत्वपूर्ण योगदान है। और अगर हम बात करें 2014 से 15 की एक डाटा का, तो उसके अकॉर्डिंग भारत के, भारतीय कृषि का राष्ट्रीय आय में 14 परसेंट योगदान है, यानी भारतीय कृषि से टोटल नेशनल इनकम में 14 परसेंट हिस्सा प्राप्त होता है। तो ये सारे भारतीय कृषि के प्रमुख विशेषताएं हैं। तो और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे लॉन्ग टाइप या शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। अब देखिए यहां कुछ और भी महत्वपूर्ण बातों की चर्चा हम करने जा रहे हैं। तो देखिए प्रारंभ में, यानी प्राचीन काल की बहुत समय पहले की अगर बात किया जाए तो जो मनुष्य की प्रजाति थी, ये मनुष्य की प्रजाति घुमंतु प्रजाति की हुआ करती थी। यानी मनुष्य जो है स्थायी रूप से निवास कहीं नहीं करते थे, बल्कि इस क्षेत्र से उस क्षेत्र में, यानी अलग-अलग जगहों पे घूमते रहते थे। और इसका रीजन क्या था, देखिए जैसे मनुष्य जंगलों में इधर-उधर या फलों, जैसे मनुष्य कच्चे फल को खाते थे, जो मूल कंद हुआ या सब्जियां या आ, मतलब जंगली जानवरों का शिकार किया करते थे। और इस क्रम में, इसी क्रम में घूमते घूमते मनुष्य ने एक बार देखा कि बीजों से किस प्रकार पौधे उत्पन्न हो रहा है और फिर उन पौधों से किस प्रकार नए बीज की उत्पत्ति हो रही है। और फिर हुआ क्या, इसे ही देखकर, इसी से सीख लेकर, सबक लेकर मनुष्य ने कृषि की शुरुआत की। Because बीज से ही पौधे उत्पन्न हो रहे हैं और फिर उन्हीं पौधे से बीज भी उत्पन्न हो जा रहा है। तो इस प्रकार मनुष्य ने कृषि की शुरुआत कर दी। और जब कृषि की शुरुआत हुआ तो मनुष्य मनुष्य में स्थायी प्रवृत्ति, मनुष्य में निवास करने की स्थायी प्रवृत्ति जो है ये उत्पन्न हुआ और ये मनुष्य के लिए काफी महत्वपूर्ण था। यानी मनुष्य स्थायी रूप से निवास करना शुरू किया, इसमें कृषि का महत्वपूर्ण भूमिका रहा। और जब कृषि की शुरुआत हो गई तो मनुष्य स्थायी रूप से किसी विशेष स्थान पर रहकर और वहां कृषि कार्य करते और अपनी आजीविका को चलाना शुरू किए। तो इस प्रकार से देखा जाए तो प्राचीन काल से ही कृषि का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान मनुष्य की सभ्यता को विकसित करने में रहा है। तो देखिए, आज के वीडियो में हम जो भी समझे, आइए उसको एक नजर में देखते हैं। हमारा देश भारत एक कृषि प्रधान देश है, जहां की लगभग आधी आबादी कृषि कार्यों से अपनी आजीविका चलाती है। रोटी, कपड़ा और मकान हमारे जीवन की मूलभूत आवश्यकताएं हैं, जो कृषि और कृषि आधारित क्रियाकलापों द्वारा पूरा किया जाता है। और हमारा राज्य बिहार भी कृषि प्रधान राज्यों में से एक है। अब देखिए, मनुष्य अपने मनुष्य अपने प्रारंभिक अवस्था में घुमंतु था, जो भोजन एवं आवास की खोज में जगह-जगह घूमते रहते थे। कच्चे फल, कंद, मूल, सब्जियां खाते थे तथा जंगली जानवरों का शिकार करते थे। इसी क्रम में बीजों से पौधे को उगते देखा और उन पौधों से बीजों को उत्पन्न होते देखा। फिर क्या था, कृषि की शुरुआत हुई और परिणाम स्वरूप मनुष्य स्थायी रूप से रहने लगे। देखिए, भारतीय कृषि की विशेषताओं की बात किया जाए तो निम्नलिखित विशेषताएं हैं। भारतीय कृषि देश के आर्थिक जीवन का प्राण है, जहां लगभग आधी आबादी कृषि पर आधारित है। दूसरा, भारत की विशाल जनसंख्या को भोजन कृषि से ही प्राप्त होता है। तीसरा, कई कृषि जनित उद्योगों जैसे सूती वस्त्र उद्योग के लिए कपास है, चीनी वस्त्र उद्योग के लिए गन्ना, मतलब कई कृषि जनित उद्योगों के लिए कच्चे माल की प्राप्ति जो है कृषि से ही होती है। चौथा, जलवायु और मिट्टी में विभिन्नता के कारण यहाँ विभिन्न प्रकार के फसलों का उत्पादन किया जाता है, यानी फसलों में विविधता पाई जाती है। बहुत से फसलों जैसे गन्ना, मक्का, चाय, चावल, गेहूं तथा कपास इत्यादि के उत्पादन में पूरे विश्व में महत्वपूर्ण स्थान भारतीय कृषि को प्राप्त है। अब देखा जाए तो नेक्स्ट पॉइंट है राष्ट्रीय आय में, यानी देश के जीडीपी में भारतीय कृषि का एक महत्वपूर्ण योगदान लगभग 14% कंट्रीब्यूशन भारतीय कृषि का ही है। तो देखिए, इस वीडियो में हम लोग इतना ही रहने देंगे और अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कृषि उत्पादन में वृद्धि करने के लिए हमें कौन-कौन से उपाय करने चाहिए और कृषि कार्य कैसे संपन्न करना चाहिए।